कक्षा आठवीं, विषय हिंदी। पाठ तीन, नाखून क्यों बढ़ते हैं? भाग तीन। इस पाठ के पिछले वीडियो में हमने यह पढ़ा था कि किस प्रकार से एक बार लेखक के मन में यह प्रश्न उठता है कि आज हमारे समाज में मनुष्य पशुता की ओर बढ़ रहा है या मनुष्यता की ओर बढ़ रहा है। देखने जाए तो आज हमारे समाज में मनुष्य जो है वह पशुता की ओर अधिक बढ़ रहा है। पशु और मनुष्य में क्या अंतर है, वह उससे किस बातों में भिन्न है? हमारे देश की जो परंपरा है, जो हमारे देश का संस्कार है, वह एकदम उज्जवल है, उस पर लोगों को गर्व है। अब हम अपने इस वीडियो में बचा हुआ पाठ पढ़ेंगे। ऐसा कोई दिन आ सकता है जब मनुष्य के नाखूनों का बढ़ना बंद हो जाएगा। प्राणी शास्त्रियों का ऐसा अनुमान है कि मनुष्य का अनावश्यक अंग उसी प्रकार झड़ जाएगा जिस प्रकार उसकी पूंछ झड़ गई है। अनुमान का अर्थ होता है अंदाज लगाना, अनावश्यक का अर्थ होता है जिसकी कोई आवश्यकता नहीं हो। तो बच्चों, यहाँ पर लेखक यह कहना चाहते हैं कि हमारे प्राणी शास्त्रियों ने ऐसा अंदाज लगाया है कि जिस प्रकार से मनुष्य के शरीर से पूंछ झड़ गई, क्योंकि मनुष्य को पूंछ की कोई ज़रूरत नहीं थी, ठीक उसी प्रकार से एक दिन ऐसा भी समय आएगा कि उसके शरीर से नाखून भी गायब हो जाएंगे। उस दिन मनुष्य की पशुता भी लुप्त हो जाएगी। शायद उस दिन वह मरणास्त्रों का प्रयोग भी बंद कर देगा। नाखून का बढ़ना मनुष्य के भीतर की पशुता की निशानी है और उसे नहीं बढ़ने देना मनुष्य की अपनी इच्छा है, अपना आदर्श है। अब बच्चों, यहाँ पर इच्छा का अर्थ होता है जो हम अपने मन से करते हैं, आदर्श का अर्थ होता है आइडियल, लुप्त हो जाना अर्थात गायब हो जाना। तो बच्चों, यहाँ पे लेखक क्या कहना चाहते हैं कि जिस दिन मनुष्य के नाखून गायब हो जाएंगे उस दिन उसके अंदर की पशुता भी जो है वह गायब हो जाएगी। तो उस दिन से शायद मनुष्य जो अस्त्र शस्त्र का उपयोग या हथियारों का उपयोग करता है उसका उपयोग करना बंद कर देगा, क्योंकि नाखून जो होते हैं वह मनुष्य के भीतर पशुता पैदा करते हैं और जिस दिन उसके नाखून बढ़ना बंद हो जाएंगे उसके अंदर की पशुता भी समाप्त हो जाएगी। मनुष्य के नाखून जो है वह तो बढ़ते ही रहते हैं, लेकिन उसे न बढ़ने देना वह हम मनुष्य की अपनी इच्छा होती है और उसे न बढ़ाना वह हमारा कर्तव्य है।
मनुष्य में जो घृणा है, जो अनायास बिना सिखाए आ जाती है, वह पशुत्व का द्योतक है। अपने को संयत रखना, दूसरों के मनोभाव का आदर करना मनुष्य का स्वधर्म है। बच्चे यह जाने तो अच्छा हो कि अभ्यास और तप से प्राप्त वस्तुएँ मनुष्य की महिमा को सूचित करती हैं। घृणा का अर्थ होता है नफरत, द्योतक का अर्थ होता है प्रतीक, तप का अर्थ होता है दृढ़ता, महिमा का अर्थ होता है गौरव। तो बच्चों, यहाँ पर लेखक यह कहना चाहते हैं कि मनुष्य के अंदर जो नफरत के भाव होते हैं वह किसकी निशानी है? वह उसके पशुत्व की निशानी है। लेकिन मनुष्य का धर्म क्या है? अपने को संयत रखना। संयत का अर्थ होता है मर्यादा में रखना, अपने आप को एक दायरे में, एक लिमिट में रखना, दूसरों के मनोभाव का आदर करना, दूसरों की फीलिंग का सम्मान करना। यह किसका धर्म है? यह हम मनुष्यों का धर्म है। बच्चे यह जाने तो अच्छा हो कि अभ्यास और तप से प्राप्त वस्तुएँ मनुष्य की महिमा को सूचित करती हैं। अर्थात बच्चे अगर यह बात को अच्छी तरह से जान लें कि कोई भी चीज़ अगर वह अपने दृढ़ निश्चय से, अपनी लगन से प्राप्त करते हैं तो वह उनके गौरव को सूचित करती है। मनुष्य की चरितार्थता प्रेम में है, मैत्री में है, त्याग में है, अपने को सबके मंगल के लिए निःशेष भाव से देने में है। तो बच्चों, यहाँ पे चरितार्थता का अर्थ होता है सार्थकता, मैत्री का अर्थ होता है दोस्ती, त्याग का अर्थ होता है बलिदान, मंगल का अर्थ होता है कल्याण, निःशेष का अर्थ होता है संपूर्ण। तो बच्चों, यहाँ पर लेखक यह कहना चाहते हैं कि मनुष्य जब जन्म लेता है तो वह सही मायने में मनुष्य तभी कहलाता है जब उसके अंदर प्रेम की भावना हो, दोस्ती की भावना हो, त्याग की भावना हो, मतलब दूसरों के सुख के लिए वह अपने सुख का त्याग करे, दूसरों के कल्याण के लिए, दूसरों को खुशी देने के लिए वह अपने आप को पूर्ण रूप से समर्पित करे, तभी मनुष्य का जो जीवन है वह सार्थक होता है। नाखूनों का बढ़ना मनुष्य की उस अंध सहजात वृत्ति का परिणाम है जो उसके जीवन में सफलता ले आना चाहती है। उसको काट देना उस स्वनिर्धारित आत्मबंधन का फल है जो उसे चरितार्थता की ओर ले जाती है।
नाखून बढ़ते हैं तो बढ़े, मनुष्य उन्हें बढ़ने नहीं देगा। सहजात का अर्थ होता है जन्म के साथ। तो बच्चों, यहाँ पर लेखक यह कहना चाहते हैं कि जब मनुष्य का जन्म होता है तो नाखून जो होते हैं वह उसके जन्म के साथ ही बढ़ना शुरू हो जाते हैं, लेकिन उसे काटना वह हम मनुष्यों का धर्म है, वह हमारा कर्तव्य है। तो नाखून जो है वह बढ़ने का काम करेगा, लेकिन उसे बढ़ने न देना वह हम मनुष्य का कर्तव्य है, उसे हम बढ़ने नहीं देंगे। तो बच्चों, इस पाठ से हमें यह सीख मिली कि यदि हमारे अंदर कोई भी बुरी आदतें आ जाए तो हमें उसका त्याग करना चाहिए। हमें हमेशा सद्गुणों को अपनाना चाहिए और दुर्गुणों का त्याग करना चाहिए। हमेशा हमारे अंदर संयम, श्रद्धा, त्याग, दोस्ती इत्यादि गुण होने चाहिए। इन गुणों को अपनाने से प्रत्येक व्यक्ति अपने जीवन में सफल हो पाएगा। धन्यवाद।